धन धन है तेरी कारी गरी भागवान अरवेद समझ मैं नाया एकुछ उभेद समझ मैं नाया त्यरी अचब निरा जी स्यान धनने तेरी पारी गरी भागमान रे धनने तेरी कारी गरी भागमान और प्रेमी साथ्यों पहली बात में बता दिया कि हाथी इतना बड़ा बना लेकिन जो आख बनाई विल्कुल छोटी बनाई और चीटी इतनी छोटी बनाई कि उसके पेट में इतनी जबर दस्त गांट लगाई कि और क्या बता दे वाले गड़े हाथी इतना हाथी इतना बड़ा बना दिया छोटी आख बनाई ही क्यूं सूराज इतना गरम करा फिर चांदो में सी तलताई ही क्यूं छोटी सी चीटी के पेट में वहारी गांठ लगाई ही क्यूं कोई तुकडो ते महताजी हुया दर दर का बना भिकारी क्यूं गतिया सिन किया को होई फिर इतनी साहू कारी क्यूं उसी रहा से आते सब धर्मी और अध्याचारी क्यूं शापी के अरे शापी के कान दिये क्यूं यो बिना कान बेचा रहा क्यूं भीजिडे पैदा क्यूं होते हैं यो ढंग दुनिया से न्यारा क्यूं किसी के लारे फिरे बेटोगी किसी के एक पिलर क्यूं ना सभी गगन चर पर वाले फिर चमगा दड़के पर क्यूं ना गूलर पैपन बुणगे आला ना ता भूल नजर क्यूं ना अर कैर को तन पाक दाई ना गर दाई डुन्ड समान दन दन है तेरी कारी गरीर बागवानर दन दन है तेरी कारी गरी बागवान और प्रेमी साथ्यों उस बाबा मोहनराम ने एक ऐसा पक्षी बनाया जिसको दिन में दिखाई नहीं देता सिरफ रात को दीखता है। आपने देखाऊगा किसी किसी के हाथ में उंगली छे बनाई और उस महंदी के भीतर किस परकार से लाली को चिपाई और क्या बता देखता है। उल्लू को उल्लू को तन आख दई दिन में नादे दिखाई ही क्यूं। किसी किसी के हाथ में उंगली भगवन छे बनाई ही क्यूं। जब रात बनाई सोने को चकवे नहराच जगाई क्यूं। किस दे में दबकाई इतने महंदी के भीतर लाली। सीपी को मोती बकस दिया और मनी सरप को दे डाली। और पथर में तेही राल कड़े अजब बात देखी वहाली। तुम्हे को तुम्हे नम्बी कर दई इतना बोच बढ़ाया क्यूं। तुमकी जगे करंट बिजली का यो जुगनू के चिपटाया क्यूं। मैं डगने के खता करी यो बिना जबा कहला हाया क्यूं। जब स्रेष्टी जब स्रेष्टी इतनी लबी रची फिर सकल सभी की न्यारी क्यूं। मोरे भोग क्यूं ना करता सब भोग करे सनसारी क्यूं। कवेके दो नैन दिये फिर एक पूतली डारी क्यों आरे निरबल क्यों खरी गोश बना यह जिया रख रहा बलवान धन्धन है तेरी कारी गरी भागवान रहे धन्धन है तेरी कारी गरी रहे भागवान और तीसरी बात में बता दिया कि जब तक मकडी की जिंदगी होती है जब तक उसके मुख में जाला होता है जिंदगी खतम होगी जबी जाला खतम होगा आपने देखा होगा जो मटर की फड़ी होती है वो बिलकुल पैक होती है उपर से लेकिन उसके अंदर भी कीडा जनम ले भी कर देते हैं और जब बच्चा करब के अंदर होता है तो उस प्रम्पिता परमात्मा से उस बाबा मोहनराम से दुआ करता है कि तू मुझे बहारली काड मैं तेरे भजन करूंगा लेकिन बहारली करने के बाद में सारे कॉल करार भूल जाता और क्या बता देती सिर्वादा कोयलका कोयलका सुर मस्त बना दिया रंग बनाया काड़ा क्यूं ना रोह दर कपी सुन्या जनम ते ऐसा ढंग निराला क्यूं जिंदगी वरना खतम होय मकडी के मुँ मैं जाला क्यूं वही सुरजी और चंदर मा फिर मोसम न्यारे न्यारे क्यूं गर्मी और बरसात कहीं बढ़ते हैं सीत करारे क्यूं मटर के दाने में बतला भुणगे ने पैर पसारे क्यूं एक या चंबा भारी से यो जीव कहा से आता है जनम से पहले इस तन में तू कैसे है दूद बनाता है हाड का पिंजर पेट के अंदर किस रस्ते बोचाता है आक नाक मूँकान बना दिया भिदर कहाई उजा रहा था ऐसा बड़ा एक फूले बना दिया कैसे दिख्या भाड़ा था जब हाड मास की दे बनाई तो कहा से लिया मसाला था हाड मास की दे बनाई तो कहा से लिया मसाला था अरग्यानिंदरी कम इंदरी रख दिया पाट तत परवाण दन दन है तेरी कारी गरी बागवान रह दन दन है तेरी कारी गरी भागवान कि और लास्ट बात में बिल्कुल तोड़ कर दिया कभी ने कहते हैं काम क्रोध मदलोब अहंकार एंकार सबसे खराब चीजी होती है सारे काम को विगारती है जीव कोई पैदा होता है को अंधा होता है को लंगड़ा पैदा होता उन्होंने ऐसा क्या गुना किया जो स्पिर्थी पर आती इतनी बड़ी सजा मिली लाश्ट में कभी ने तोड़ कर दिया बात का कि उस बाबा महुनराम की माया को आज तक कोई समझ नहीं सकर क्या बदा दिया कामिक रोद कामिक रोद मदनोब महोतन जीव के साथ लगाए क्यूं एंकार में जगति के प्रणी बुरी तरह लुटवाए क्यूं अंधे लंगडे बहरे गूंग ये जीव नजर में आये क्यूं नीचे जल अर नीचे जल और यूपर बिथवी कैसे इसे टिकाया है धूंडा घर ना मिल्या पवन का कहां पर उसे बसाया है सोना चादी सोना चादी हम रद निकड़े कहीं लोहे की खान हुई पैटे रोल धरती तै निकड़े नू देख यकल हैरान हुई एक भूमी जब रची एक ने तो क्यूं ना एक समान हुई अचते बोलते पता चले न यो जीवे कहां रम जाता है ले जा मणिया कोन इसे और कहां चेह लेने आता है दन प्रभू कवताई तेरी न भेद समझ में आता है अर रती रा में ऐसा ना कर रटता तुझे जहान दन है तेरी कारी गरी भागवान रे धन रत है तेरी कारी गरी भागवान रे धन दन है तेरी कारी गरी भागवान